Hello friends, welcome to Royal Study. दोस्तों SSC CGL के एग्जाम से रिलेटेड नेक्स्ट वीडियो आपके लिए लेकर आ चुके हैं। अगर आपका एग्जाम 13 से 26 सितंबर 2024 के बीच में है तो आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा। नो एनालिसिस, ओनली एक्सपेक्टेड जो क्वेश्चन है वो यहाँ पर हम कवर करेंगे। तो इस वीडियो की पीडीएफ के लिए आपको पता ही है ऑलरेडी चीज़ें, मोस्ट एक्सपेक्टेड जो क्वेश्चन है वो हम कवर कर रहे हैं लगातार। 13 तारीख से 26 तारीख के बीच में जिन लोगों का एग्जाम है वो इन वीडियोस को जरूर से देख के जाइएगा। साथ ही एमटीएस वाले भी अच्छे से देख लीजिएगा क्योंकि मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपको कवर करवा रहे हैं। गाइज हमारे सीजीएल, एमटीएस और एसएससी जीडी की स्पेशल test series है, अगर आपने इनरोल नहीं किया है तो कर लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, बिल्कुल लेटेस्ट पैटर्न पर है, डेमो भी आप चेकआउट कर सकते हैं। क्लियर है? आइए अब हम स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। जीके जीएस करंट अफेयर के हम क्वेश्चंस कवर करेंगे। पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, संयुक्त राज्य अमेरिका के किस शहर में महात्मा गांधी के जीवन को समर्पित एक संग्रहालय 2022 में खोला गया था? United State in which US city was a museum dedicated to the life of Mahatma Gandhi open in 2022। यानी कि इंग्लिश में भी हमने डाल दिया है, आप सभी की काफ़ी ज़्यादा रिक्वेस्ट आ रही थी इसको लेकर, तो हमने थोड़ा सा कोऑपरेट करके इंग्लिश में भी यहाँ पर ट्रांस इसको जो है टाइपिंग करवाने में काफ़ी ज़्यादा टाइम लगता है, आप सभी को बताइए, पर थोड़ी सी चीज़ें हमने की हैं आपके लिए। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी आप करते रहेगा। तो अटलांटिक जो सिटी है यहाँ पर ये जो है खोला गया है, आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा अटलांटिक सिटी या अटलांटिक शहर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अमेरिका अगर शहर पूछा जाए या देश पूछा जाए कंट्री, तो अमेरिका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसमें कलाकृतियां और डिजिटल डिस्प्ले स्क्रीन है जो इंटरेक्टिव और आगंतुक महात्मा गांधी के जीवन की घटनाओं को देख सकते हैं या देख सकेंगे। इसे न्यू जर्सी स्थित गांधीवादी सोसाइटी द्वारा आदित्य बिरला समूह के साथ साझेदारी में विकसित किया गया है। भारतीय राजनयिक ने इस प्रोजेक्ट की सराहना की है, वाशिंगटन प्रेस, है ना। तो अटलांटिक शहर न्यू जर्सी में महात्मा गांधी के जीवन और संदेश को समर्पित अमेरिका का पहला संग्रहालय मंगलवार, यानी कि इसको आप थोड़ा सा हटा दीजिएगा, तो ये जो पहला संग्रहालय है ये आम लोगों के लिए खोल दिया गया है। ये राष्ट्रपिता को समर्पित अमेरिका में पहला जो है संग्रहालय है। तो याद रखिएगा, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, करंट अफेयर का क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है, प्राकृतिक चयन का सिद्धांत किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था? The theory of natural selection was propose by. तो ये किसके द्वारा प्रस्तावित की गई थी, याद बताना है आपको। थ्योरी ऑफ नेचुरल सिलेक्शन, प्राकृतिक चयन का सिद्धांत, चार्ल्स रॉबर्ट डार्विन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। Charles Robert Darwin correct answer आपका रहेगा। चार्ल्स रॉबर्ट डार्विन ने प्राकृतिक चयन का सिद्धांत या फिर डार्विनवाद का प्रस्ताव जो है ये रखा था। उन्होंने अपनी पुस्तक थी इनकी द ओरिजिन ऑफ स्पीसीज, आपको आई थिंक पता होगा, ये पुस्तक में विकासवादी जो सिद्धांत है इसका उल्लेख किया। केरोलस लीनियस की अगर अपन बात करें तो इन्होंने जीवों के बीच एक विकासवादी संबंध के बारे में बताया और प्रजाति प्लांटरम जो है इन्होंने लिखा है।
जीन बैप्टिस्ट लेमार्क ने अपनी पुस्तक फिलोसोफिक जूलॉजिक में विकासवादी सिद्धांत की व्याख्या की और इनके द्वारा प्रस्तावित सिद्धांत को अधिग्रहित पात्रों की विरासत के सिद्धांत के रूप में जाना जाता है। अर्नस्ट हेकले की बात करें, हेकेल की, तो अर्नस्ट जो हेकेल है इन्होंने पुनर्कैपिटलाइजेशन के सिद्धांत का जो है प्रस्ताव रखा था। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, माइकल फेराडे ने डायनामो यानी कि डायनेमो का आविष्कार किस वर्ष में किया था? तो माइकल फेराडे ने किया था डायनेमो का आविष्कार, आप सभी को आई थिंक पता होगा। In which year did Michael Faraday invent the dynamo? तो 1831 आपका यहाँ से करेक्ट आंसर हो जाएगा। डिटेल थोड़ी सी कवर करवा दें। देखिए वर्ष 1830-31 में, उन्नीस सौ तीस, अठारह सौ तीस इकतीस के दशक की शुरुआत में माइकल जो फेराडे हैं इन्होंने विद्युत चुंबकीय प्रेरण पर अपना मौलिक प्रयोगात्मक शोध किया, जिसमें उन्होंने जो है पहला विद्युत डायनेमो बनाया और यह घूर्णी यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में लगातार परिवर्तित करने की एक मशीन है। बाद में अठारह में माइकल फेराडे के काम पर निर्माण करते हुए वर्नर वॉन सीमेंस ने डायनेमो विद्युत सिद्धांत की खोज की और एक डायनेमो मशीन का निर्माण किया, जो आधुनिक बड़े पैमाने पर बिजली जनरेटर के अग्रदूत थे। अगला क्वेश्चन है आपका, मयूर द्वीप किस राज्य में स्थित है? Peacock Island is located in which state? तो असम आपका करेक्ट आंसर यहाँ से हो जाएगा। मयूर जो द्वीप है ये आपका असम में स्थित है, क्लियर है। तो मयूर द्वीप गुवाहाटी असम में, ब्रह्मपुत्र जो नदी है इसके बीच में उमानंद द्वीप है, इस पर स्थित है। एक ब्रिटिश अधिकारी ने इस द्वीप का नाम जो है मयूर द्वीप रखा क्योंकि यह पूर्ण दृश्य में फैले हुए मोर के पंख जैसा दिखता है। तो उमानंद द्वीप ब्रह्मपुत्र नदी के बीच में सबसे छोटा बसा हुआ नदी द्वीप है ये मयूर द्वीप, जो पूर्वोत्तर भारत के एक राज्य असम के गुवाहाटी शहर से होकर बहती है। इसका नाम असमिया उमा से निकला है, जो शिव की पत्नी यानी भगवान शिव की पत्नी हिंदू देवी पार्वती का दूसरा नाम है, और आनंद यानी कि जॉय यानी कि आपका हैप्पी या जॉय आप बोल सकते हैं। एक ब्रिटिश अधिकारी ने इसकी जो संरचना है इसके लिए द्वीप का जो नाम रखा मयूर द्वीप रखा, जिन्होंने एक मोर के पंख के समान इसको समझा था, या फिर वैसा ही आपका यह देखने में प्रतीत होता है। इसे भस्म शब्द के भस्म शब्द से भस्मचल के रूप में भी जाना जाता है, जिसका अर्थ नष्ट करना या चाल, इसका जो अर्थ है स्थान है। अगला क्वेश्चन है हमारा, ताजमहल के वर्ष में यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल बना था, ये आपसे क्वेश्चन बना है। In which year Taj Mahal become a UNESCO world heritage site? तो आपको बताना है यहाँ पर, तो करेक्ट आंसर 1983 रहेगा, उन्नीस सौ तिरासी। उन्नीस सौ तिरासी में जो है ताजमहल एक यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल बन गया। ताजमहल कहाँ पर है? तो आगरा उत्तर प्रदेश में कुल तीन यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल है, उनमें से एक है ताजमहल। तो यहाँ पर ताजमहल, आगरा का किला और फतेहपुर सीकरी, ये तीन यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल है। आगरा के किले को 1983 में, फतेहपुर सीकरी को 1986 में और यूनेस्को की जो साइट है इसमें सूची में अंकित किया गया था, याद रखिएगा आप। तेजस्वी सत्रहवीं शताब्दी के सफ़ेद संगमरमर ताजमहल को मुगल बादशाह जो था शहंशाह शाहजहां, इसने अपनी प्यारी पत्नी मुमताज महल के लिए एक मकबरे के रूप में बनवाया था, जिसकी मृत्यु प्रसव में हुई थी।
तो आगरा में 1631 यानी कि 1631 और 1648 के बीच मुगल सम्राट शाहजहां द्वारा अपनी पत्नी की याद में बनवाया गया सफ़ेद संगमरमर का एक विशाल मकबरा है ये। क्लियर है? ताजमहल भारत में मुस्लिम कला का आभूषण है और दुनिया की विरासत की सार्वभौमिक रूप से प्रशंसित उत्कृष्ट कृतियों में से एक ये बेसिकली माना जाता है। अगला क्वेश्चन है, जड़त्व का जो सूत्र है ये क्या है? What is the formula for inertia? तो करेक्ट आंसर आपका क्या रहेगा? आई बराबर एल बटा डब्ल्यू। तो करेक्ट आंसर आपका देख लीजिएगा, इनर्शिया का आपसे फॉर्मूला पूछा है। देखिए, जड़त्व का एक वस्तु है और जड़त्व एक वस्तु की अपनी गति की स्थिति में परिवर्तन का विरोध करने की प्रवृत्ति है। जड़त्व का एसआई मात्रक किलोग्राम है और इसे जो प्रतीक है इसका प्रतीक आई से दर्शाया जाता है। तो आई बराबर एल बटा डब्ल्यू, जहाँ पर एल जो है कोणीय संवेग, डब्ल्यू कोणीय वेग और आई जो है ये इनर्शिया या जड़त्व है। अगला क्वेश्चन पूछा गया है, आयोडीन डैश का एक उदाहरण है, यानी कि iodine is an example of बताना है। हेलोजन यहाँ से आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। हेलोजन का एक उदाहरण है आयोडीन। आयोडीन हेलोजन का एक उदाहरण है। हेलोजन पी ब्लॉक तत्व है जो आवर्त सारणी के समूह सत्रह से संबंधित है। फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन और एस्टेनिन है ना, एस्टेसिन। तो ये हेलोजन समूह के कुछ और उदाहरण है। चाल्कोजन आवर्त सारणी के समूह सोलह से संबंधित है, जिसे ऑक्सीजन परिवार के रूप में भी जाना जाता है। एग्जाम्पल के लिए बात करें ऑक्सीजन, सल्फर, सेलेनियम और टेल्यूरियम, इसके अलावा पोलोनियम। निक्टोजन समूह पंद्रह से संबंधित है, जिसमें नाइट्रोजन, फास्फोरस, बिस्मथ आदि तत्व शामिल है और इस समूह को नाइट्रोजन परिवार के रूप में भी जाना जाता है। अक्रिय गैसें या उत्कृष्ट गैसें आवर्त सारणी के समूह अठारह से संबंधित है। एग्जाम्पल के लिए बात करें अक्रिय गैसें की तो नियॉन, हीलियम, आर्गन, जेनॉन आदि ये अक्रिय गैसें के कुछ उदाहरण हैं। अगला क्वेश्चन पूछा गया है आप सभी से, अक्टूबर 2022 में आयोजित दूसरे संयुक्त राष्ट्र विश्व भूस्थानिक अंतर्राष्ट्रीय कांग्रेस की थीम क्या थी? यानी what was the theme of the second United Nation World Geographical International Congress held in October 2022। तो वैश्विक गांव को वैश्विक गांव को भू समक्ष या भूसक्षम करना कोई भी पीछे नहीं रहना चाहिए, ये इसका बेसिकली थीम रखी गई थी। सम्मेलन का जो विषय है वैश्विक गांव को भू सक्षम करना, कोई भी पीछे नहीं रहना चाहिए, ये था। प्रधानमंत्री ने कहा कि हम अंत्योदय की दृष्टि पर काम कर रहे हैं, जिसका अर्थ है अंतिम व्यक्ति को एक मिशन मोड में सशक्त बनाना, और यह वह विजन है जिसने बड़े पैमाने पर अंतिम छोर तक सशक्तिकरण में हमारा मार्गदर्शन किया है। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के देवनंद देवनंद देवबंद है ना, याद रखिएगा, उत्तर प्रदेश में देवबंद आंदोलन किस वर्ष प्रारंभ हुआ था या आरंभ हुआ था? In which year did the Deoband movement start in Uttar Pradesh? तो आपका अठारह जो है बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। देवबंद आंदोलन जो स्टार्ट हुआ था उत्तर प्रदेश में अठारह में, क्लियर है, इसकी शुरुआत हुई थी। मोहम्मद कासिम नानोतवी, सैयद मोहम्मद आबिद और फजलुर रहमान आंदोलन के संस्थापक थे। ये जो आंदोलन है मुस्लिम समुदाय के नैतिक और धार्मिक उत्थान के उद्देश्य से शुरू किया गया था। अगला क्वेश्चन पूछा गया, ऊर्जा और संसाधन संस्था टेरी, ये एक स्वतंत्र बहुविषयक संगठन है। टेरी का मुख्यालय आपसे पूछा है, टी ई आर आई टेरी, याद रखिएगा। The energy and resources institute TERI का फुल फॉर्म है, तो आप टेरी को जरूर से याद रखिएगा क्योंकि ये एक संगठन है और यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं। तो टेरी का फुल फॉर्म क्या हो जाएगा, the energy and resources institute. तो ये is an independent multi disciplinary organisation where is the headquarter of TERI. तो नई दिल्ली, न्यू दिल्ली आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने the energy and resources institute T R I I TERI world sustainable development summit में उद्घाटन भाषण दिया। टेरी एक स्वतंत्र बहुआयामी संगठन है जिसमें ऊर्जा, पर्यावरण, जलवायु परिवर्तन और स्थिरता के क्षेत्रों में परिवर्तन के नवोन्मेषकों और एजेंडों के साथ चार दशकों से इन क्षेत्रों में संवाद और कार्यवाही का बीड़ा उठाया है। टेरी के गुरुग्राम, बेंगलुरु, गुवाहाटी, मुंबई, पणजी और नैनीताल में क्षेत्रीय केंद्र परिसर भी हैं। टेरी का जो मेन मुख्यालय है या हेडक्वार्टर की बात करें तो यह न्यू दिल्ली में स्थित है। अगला क्वेश्चन पूछा गया है, रास बिहारी बोस ने इंडियन इंडिपेंडेंट लीग की स्थापना किस देश में की थी? In which country did Rash Behari Bose found the Indian Independence League? तो करेक्ट आंसर जापान रहेगा आपका, जापान यहाँ से करेक्ट आंसर हो जाएगा। रास बिहारी बोस ने इंडियन इंडिपेंडेंस लीग की जो स्थापना है जापान के टोक्यो शहर में की थी, याद रखना है आपको। ये जो लीग है मार्च 1942 में बनाई गई थी। रास बिहारी बोस ने इस लीग की स्थापना भारत पर ब्रिटिश सरकार के औपनिवेशिक शासन को खत्म करने के लिए की थी। तो रास बिहारी बोस ने जून 1942 में बैंकॉक में इंडियन इंडिपेंडेंस लीग का दूसरा सम्मेलन बुलाया था। क्वेश्चन बन सकता है आपसे कि रास बिहारी बोस ने इंडियन इंडिपेंडेंस लीग का दूसरा जो सम्मेलन है ये कब बुलाया था, कहाँ पर बुलाया था? 1942 बैंकॉक में बुलाया था। इस सम्मेलन में रास बिहारी बोस को लीग का जो है अध्यक्ष चुना गया था और इस सम्मेलन में सुभाष चंद्र बोस को लीग में शामिल होने और उसका अध्यक्ष बनने के लिए आमंत्रित भी किया गया था। मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट है। अगला क्वेश्चन है पंपास, जो कि एक चारागाह या बायोम है, निम्नलिखित में से किस देश में यह पाया जाता है? तो पंपास है pasture biome is found in which of the following countries? तो करेक्ट आंसर आपका दक्षिण अमेरिका या साउथ अमेरिका करेक्ट आंसर यहाँ से हो जाएगा आपका। पंपास दक्षिण अमेरिका का एक चारागाह बायोम है, क्लियर है, घास का मैदान आप इजी लैंग्वेज में बोल सकते हैं। पंपास सपाट उपजाऊ मैदान है जो यहाँ पर तीन लाख जो है वर्ग किलोमीटर क्षेत्र को कवर करता है। पंपास अर्जेंटीना में पाए जाते हैं। पंपास घास के मैदान जो है दक्षिण अमेरिका महाद्वीप में स्थित है, वे अर्जेंटीना, उरुग्वे और ब्राजील तक फैले हुए हैं।
उनके पास लगभग 600 से 1200 मिलीमीटर वर्षा वाली समशीतोष्ण जलवायु देखने को मिलती है। अगला क्वेश्चन है, अथर्ववेद डैश खंडों का एक संग्रह है। Atharvaveda is a collection of dash section. तो ये 20 खंडों का एक संग्रह है, 20 सेक्शंस का एक कलेक्शन है, आप याद रखिएगा अथर्ववेद। अथर्ववेद 20 खंडों का संग्रह है। अथर्ववेद में ब्रह्मा की उपासना से संबंधित कई मंत्र देखने को मिलते हैं। अथर्ववेद चारों वेदों में अंतिम है और इसे अन्य नामों जैसे कि चंदावेद यानी छंदसी, अथर्व गिरस और ब्रह्मवेद, इनके नाम से भी इसको जाना जाता है। अथर्ववेद में 20 खंड है, 731 सूक्त हैं और 5977 मंत्र देखने को मिलते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन है, आधार वर्ष मूल्य स्तर पर निर्धारित होने वाली राष्ट्रीय आय को क्या कहते हैं? What is the term given the national to national income determined determined at base year price level? तो आपका रियल नेशनल इनकम या वास्तविक राष्ट्रीय आय जो है करेक्ट आंसर यहाँ से हो जाएगा। मुद्रास्फीति के लिए समायोजित राष्ट्रीय आय के मूल्य को वास्तविक राष्ट्रीय आय कहा जाता है। इसे मुद्रास्फीति के लिए समायोजित किया जाता है, जिसकी गणना एक संदर्भ वर्ष से की जाती है, जिसे आधार वर्ष भी कहा जाता है। तो आधार वर्ष एक बेंचमार्क है जिसके संदर्भ में सकल घरेलू उत्पाद जीडीपी, सकल घरेलू बचत और सकल जो पूंजी निर्माण है जैसे राष्ट्रीय खाते के आंकड़ों की गणना यहाँ पर की जाती है। अगला क्वेश्चन है, उत्पादन के साधनों की खरीद के लिए दूसरों को दिया गया भुगतान डैश के रूप में जाना जाता है। तो ये क्या कहा जाता है, यानी कि payment made to other for the purchase of means of production is known as, किसके नाम से जाना जाता है? तो स्पष्ट लागत या क्लियर कॉस्ट कॉस्ट उसको बोला जा सकता है, स्पष्ट लागत हम कह सकते हैं। तो उत्पादन के साधनों की खरीद के लिए दूसरों को किया गया भुगतान स्पष्ट लागत के रूप में जाना जाता है। स्पष्ट लागत क्लियर कॉस्ट यहाँ से आपका रहेगा। उत्पादन आदानों के अधिग्रहण के लिए दूसरों को भुगतान की गई कीमत होती है। किराया, कच्चा माल और अन्य अब अन्य जो प्रत्यक्ष व्यावसायिक व्यय और व्यय इसमें शामिल बेसिकली होते हैं। पूंजी की स्पष्ट लागत जिसे अक्सर छूट दर के रूप में जाना जाता है। क्लियर है? नकदी प्रवाह बहिर्वाह के वर्तमान मूल्य का अनुपात जो वृद्धिशील वित्त पोषण के अवसरों के परिणाम स्वरूप होता है। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड के पहले रामसर स्थल का जो क्या नाम है ये आपसे पूछा गया। What is the name of Uttarakhand first Ramsar site? तो Asan conservation reserve, Asan conservation reserve इसका क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आपका रहेगा। रामसर कन्वेंशन ने देहरादून में असन कंजर्वेशन रिजर्व को अंतर्राष्ट्रीय महत्व का स्थल घोषित कर दिया है। कंजर्वेशन ने देखिए इस कंजर्वेशन के अनुच्छेद 2.1 के अनुसार बनाई गई अंतर्राष्ट्रीय महत्व के वेटलैंड्स सूची में असन जो कंजर्वेशन है रिजर्व इसको शामिल कर लिया गया है। रामसर से मान्यता प्राप्त उत्तराखंड का यह पहला वेटलैंड है, इसलिए यह क्वेश्चन बना है क्योंकि जहां पर पहला लग जाता है क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस शहर ने वर्ल्ड ग्रीन सिटी अवार्ड 2022 जीता है? तो which of the following city has won the world world green city award 2022? तो करेक्ट आंसर हैदराबाद आपका हो जाएगा यहाँ से। हैदराबाद ने 14 अक्टूबर को दक्षिण कोरिया के जेजू में आयोजित international association for horticulture producers यानी कि A I P H 2022 world green city award 2022 में living green for economic recovery and inclusive growth श्रेणी में एक और जीत हासिल इन्होंने की है। हैदराबाद एकमात्र भारतीय शहर था जिसने, जिसे जो है ये उस श्रेणी में चुना गया था, इसके लिए ये एकमात्र शहर था, ये आपको इंपॉर्टेंट याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतिष्ठित शेख जायद बुक अवार्ड जीतने वाले भारत के जो पहले व्यक्ति है ये कौन है? Who is the first, first person from the India, from India to win the prestigious Sheikh Zayed Book Award? बताना है आपको। डॉक्टर ताहिरा कुतुबुद्दीन आपका करेक्ट आंसर रहेगा। Doctor Tahira Qutubuddin correct answer आपका रहेगा। तो डॉक्टर ताहिरा कुतुबुद्दीन प्रतिष्ठित शेख जायद बुक अवार्ड जीतने वाले भारत के पहले व्यक्ति बन गए हैं। उन्हें उनकी पुस्तक अरबी ओरेशन आर्ट एंड फंक्शंस इसके लिए सम्मानित किया गया, जिसे Brill academic publishers of Leiden द्वारा 2019 में प्रकाशित किया गया था। एंटोनियो गुटेरेस और लतीफ़ा इन जियोटेन, इनको 2021 में मानव बंधुत्व के लिए जायद पुरस्कार मिला था। जेयद शेख जायद जो बुक अवार्ड है ये यूएई में शुरू हुआ, एक साहित्यिक पुरस्कार है, आपको ये याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में एबल पुरस्कार 2022 किसने जीता है? Who has won the Abel prize 2022 recently? तो डेनियल पार्नेल आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। Dennis Parnell, Dennis Parnell correct answer आपका रहेगा। डेनिस पार्नेल सुलिवन ने हाल ही में एबल पुरस्कार 2022 जीत लिया है। डेनिस पार्नेल सुलिवन का एक अमेरिकी गणितज्ञ है और उन्हें यह जो पुरस्कार है टोपोलॉजी, विशेष रूप से इसके जो ज्यामिति, बीजी और गणितीय पहलुओं में उनके योगदान के लिए मिला है। नॉर्वे के राजा एबल पुरस्कार प्रस्तुत करते हैं। क्लियर है? तो अगर आपसे पूछा जाए कि कौन सा देश देता है एबल पुरस्कार, तो नॉर्वे, नॉर्वे के राजा के द्वारा ये प्रस्तुत किया जाता है। सालाना यह जो है एक ऐसे व्यक्ति को दिया जाता है जिसने 7 बिलियन एन ओके यानी कि नॉर्वेजियन क्रोन की कोस्ट पुरस्कार राशि के साथ गणित के क्षेत्र में उल्लेखनीय काम किया हो, उनको ये दिया जाता है। अगला है क्वेश्चन आपका, कौन सी कंपनी 2022 में भारत में सबसे बड़ी लौह अयस्क उत्पादक कंपनी बन गई? Which company become the largest iron ore production company in India in 2022? तो एनएमडीसी आपका करेक्ट आंसर रहेगा। NMDC national mineral development corporation इसका फुल फॉर्म है एनएमडीसी का, याद रखिएगा।
हाल ही में राष्ट्रीय खनिज विकास निगम लिमिटेड, क्लियर है, एनएमडीसी, इसने ड्रोन आधारित खनिज अन्वेषण के लिए आईआईटी खड़गपुर के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। एनएमडीसी देश का सबसे बड़ा लौह अयस्क उत्पादक है और वर्चुअल प्लेटफॉर्म पर ड्रोन आधारित खनिज अन्वेषण के लिए समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर यहाँ पर किए गए हैं। तो एनएमडीसी और आईआईटी खड़गपुर खनन के लिए ड्रोन यूएवी का उपयोग करके अन्वेषण के लिए वर्णीक्रमी उत्पादों, विधियों और एल्गोरिथम जो होती है विकसित ये करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व छात्र दिवस हर साल 15 अक्टूबर को किसकी याद में मनाया जाता है? वर्ल्ड स्टूडेंट्स डे सेलिब्रेट जो every year on October 15 in memory of, तो अब्दुल कलाम आज़ाद आपका करेक्ट आंसर हो गया, माफ कीजिएगा APJ Abdul Kalam correct answer यहाँ से रहेगा, एपीजे अब्दुल कलाम। 15 अक्टूबर, देखिए 15 अक्टूबर पूर्व भारतीय राष्ट्रपति डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम की जयंती है और इस दिन का जो उद्देश्य है शिक्षा और शास्त्रों के छात्रों के प्रति कलाम के प्रयासों को स्वीकार करना है। उन्हें भारत का मिसाइल मैन आप सभी को बताइए कहा जाता है, क्योंकि वे अग्नि और पृथ्वी मिसाइलों को विकसित करने और सेवा में लगने के प्रभारी थे, आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान का संरचनात्मक भाग किस स्रोत से लिया गया? The structure part of the Indian constitution is derived from which source? तो भारत सरकार अधिनियम इंडियन गवर्नमेंट एक्ट था 1935 का, इससे इसको लिया गया है, भारत सरकार अधिनियम 1935 से। भारत के संविधान के प्रावधानों को ज़्यादातर अन्य देशों के संविधान के साथ साथ भारत सरकार अधिनियम जो 1935 है इससे लिया गया है। भारतीय संविधान का संरचनात्मक हिस्सा भारत सरकार अधिनियम 1935 से लिया गया है। क्लियर है? तो अगर आपसे यहाँ से देखिए कई सारे स्रोत में आपसे क्वेश्चन बनता है कि कौन से देश से ये लिया गया था, तो कुछ चीज़ें जो ली गई है वो 1935 वाला जो भारत सरकार अधिनियम था इससे ली गई है, हो सकता है इससे भी आपका क्वेश्चन बन जाए, एक बार देख लीजिएगा। भारतीय संविधान इस अधिनियम से अपने अधिकांश प्रावधान जैसे कि ये प्रशासनिक विवरण, संघीय योजना, राज्यपाल, आपातकालीन शक्तियाँ, न्यायपालिका और लोक सेवा आयोग प्राप्त करता है। अगला क्वेश्चन है हमारा, रोजर फेडरर निम्नलिखित में से किस खेल से संबंधित हैं? Roger Federer is related to which of the following sports, आपको बताना है। तो टेनिस आपका यहाँ से करेक्ट आंसर हो जाएगा। लगातार दो हफ्तों के रिकॉर्ड सहित कुल 310 हफ्तों में एटीपी रैंकिंग जो है इसमें वर्ल्ड नंबर वन ये रहे हैं और उन्होंने 103 एटीपी एकल खिताब भी जीते हैं, जिन्हें जिमी कॉर्नर्स के बाद अब तक दू, का दूसरा जो है सबसे अधिक माना जाता है। तो याद रखिएगा इनके बारे में, रोजर फेडरर, इनका संबंध है टेनिस से। अगला क्वेश्चन है, पी ब्लॉक के तत्वों में कितने जो समूह हैं ये बेसिकली होते हैं, how many groups are are there in the element of a P block. तो आपका सिक्स करेक्ट आंसर यहाँ से हो जाएगा। आवर्त में पी ब्लॉक तत्वों में के जो है छह समूह हैं या होते हैं। तेरह से अठारह तक की संख्या तालिका या तालिका संख्या बोरान, कार्बन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, इसके अलावा फ्लोरीन और हीलियम समूह के प्रमुख होते हैं। इनकी संयोजकता सेल इलेक्ट्रॉनिक विन्यास N S two N P one minus six helium को छोड़कर ये होती है।
अगला क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपका, और ये वाला टॉपिक ऑलरेडी हम आपको कवर करवा चुके हैं। देखिए हमने आपको आर्टिकल भी कवर करवा दिया पूरा, इसके अलावा बुक्स ऑथर वाले भी कवर करवा दिए, क्लियर है। और आपके अवार्ड एंड होनर से भी रिलेटेड क्वेश्चन जो है सारे हमने अलग अलग सेपरेट वीडियो दे दिए तो इन पर, तो अगर आपने नहीं देखे तो प्लेलिस्ट आप जाकर चेकआउट करेगा, आपको व्यवस्थित रूप से मिल जाएंगे। उन वीडियोस को देखने के बाद में इस टॉपिक से आपका सिंगल क्वेश्चन भी बाहर नहीं जाएगा। तो जिनका एग्जाम है तेरह तारीख लेकर छब्बीस तारीख के बीच में, वो सभी लोग उन वीडियोज़ को जरूर से देख लें। सीधे सीधे क्वेश्चन आपके एग्जाम में काफ़ी ज़्यादा रिपीट हो रहे हैं इन टॉपिक से, अच्छे से देख कर आप जाइएगा। पुस्तक ट्रेन टू पाकिस्तान के लेखक आपसे पूछा है, वो is the वो is the author of the book Train to Pakistan. Khushwant Singh आपका यहाँ से करेक्ट आंसर हो जाएगा। ट्रेन टू पाकिस्तान खुशवंत सिंह द्वारा लिखित 1956 में प्रकाशित एक उपन्यास है। खुशवंत सिंह जो है भारत के सबसे प्रसिद्ध लेखक और स्तंभकार थे। वह योजना के संस्थापक, संपादक और Illustrated Weekly of India, National Herald और हिंदुस्तान टाइम्स के संपादक थे। तो वह ट्रेन टू पाकिस्तान, इसके अलावा I shall not hear the nightingale यानी कि द लास्ट विक्ट्री विक्ट्री के रूप में पुनः इसको शीर्षक मिला था। दिल्ली जैसे क्लामिक्स के लेखक है ये, और 2007 में पद्म विभूषण से भी इनको सम्मानित किया गया था। तो गाइज यहाँ पर हमने 25 जो क्वेश्चंस आपको कवर करवाए हैं ये मोस्ट इंपॉर्टेंट लेवल के हैं, यानी कि आप ऐसा मान सकते हैं कि हमने ये जो कवर किया है ये बेसिकली एक एफएलटी का एनालिसिस हमने किया है, या फिर ऐसा मान सकते हैं कि एक mock test का एनालिसिस हमने किया है, क्योंकि हमारे जो test series है उसका ही ये एक एफएलटी है और उसी को हमने यहाँ पर आपको सोल्व करवाया है। तो ऐसा तो नहीं है कि ये जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस नहीं है, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और कई सारे जो क्वेश्चंस है यहाँ से आपके लगातार निकल कर आ रहे हैं। तो अच्छे से सारे क्वेश्चंस को कवर करिएगा, क्योंकि लगातार आपके एग्जाम इसी तरह के क्वेश्चंस बन रहे हैं और डिटेल भी हम कवर करवा रहे हैं। तो आप जिनका लोगों का पेपर है वो लगातार हम सारे एफएलटी यहाँ पर आपको लगातार एनालिसिस करवाने वाले हैं, तो आप डेली बेसिस पर जुड़ते रहिएगा और इनको अच्छे से करते जाइएगा। SSC CGL की हमारी स्पेशल test series है, अगर आपने रोल नहीं किया तो कर लीजिएगा। एमटीएस की, एसएससी जीडी और एमपीएसआई की। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, डेमो भी चेकआउट कर सकते हैं। कोई डाउट है, कुछ क्वेरीज है तो नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ में, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगा। पीडीएफ के लिए एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिए, टेलीग्राम चैनल और ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिएगा, दोनों की लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। क्लियर है? तो गाइस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें और इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, साथ ही अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें ताकि हमें सपोर्ट मिले, मोटिवेशन मिले, आपके लिए और अच्छे से अच्छे वीडियोस हम लाने की कोशिश करते रहें। तो मिलते हैं हमारे नेक्स्ट स्टडी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।